हेलो स्टुटेंट्स हम अपना चैप्टर नमबर एट हाउ डू ऑर्गनाइजम रिप्रेड्यूस को आज कॉंटिन्यू कर रहे हैं उसका पार्ट सिग्स है अगर पिछली पार्ट सा आपने नहीं देखे हो तो पहले आप उसको देख लो तब ही आपको प्रॉपर समझ में आ को पढ़ लिया था और आज हम पढ़ेंगे female reproductive system and fertilization कैसे होता है ठीक है और कैसे जो है बेबी यूट्रस में पूरी तरीके से डेवलप होता है लेट स्टार्ट प्रॉजय अ झापने इस फीमें फिस्ट टॉपिक इस फीमेल इप्रोडेक्टिव सिस्टम सबसे पहले आप पीप सिस्टम का डाइग्राम देख रहे हो आपको सबसे पहले इसकी लेबलिंग होनी चाहिए फिर उसके हम फंक्शन देखेंगे फस्ट याहाँ पर आप देख रहों यह ओवरी है यह यह अग्स होता है जहां से एक रिलीज होता है इसमें आप देख रहे हो यहाँ पर ओवरी है ठीक है और यह क्या होता है ओवरी का काम क्या होता है एग का प्रोडक्शन ठीक है ओवरी का काम अपका क्या हो गया एग को प्रोड्यूस करना इन फीमेल में एग प्रोड्यूस किसके थू होता है आपको बताया मैंने यहाँ पर एग रिलिज हुआ यह ओवरी थी हमारी दो वरी होती है पेर्स में एक left side और एक right side ठीक है तो अब यहाँ पर जो है आगे एक tube जा रही है, यह भी tube है, यह दोनों ही fallopian tube कहलाती है ठीक है, इसको भी fallopian tube कहते हैं और इसको भी fallopian tube कहते हैं तो it is a tube that receive ovum, जो की ovum को receive करते है, it means egg, जब egg यहां से release हुआ, तो क्या होता है, यहां से fallopian tube क्या करता है, receive कर लेता है नेक्स्ट है हमारा uterus यहां पर यह uterus ठीक है तो uterus क्या होता है यह sack-like होता है जहां पर embryo develop होता है मिनस यहां से egg release हुआ, fallopian tube में गया, जब sperm इसके साथ fusion होता है तो यहां पर fertilization शुरू होता है और बाद में वो आके uterus में अपनी जगे ले लेता है और वहाँ पर पूरा embryo क्या होता है develop होना शुरू हो जाता है तो हमने इसके parts देख लिए fallopian tube हो गया, uterus हो गया next, cervix, यह cervix है, cervix क्या होता है it is a cap of the vagina, यह vagina की एक तरीके से cap होती है vagina, the outer exposed part of the female reproductive system is called vagina जो outer part होता है female का exposed होता है reproductive system उसे क्या बोलते हैं, vagina अब हम देखते हैं, fertilization जब egg release हुआ, ठीके, और egg अगर release हुआ, तो वहाँ पर दो system होगा या तो वो क्या होगा, fertile होगा, या फिर fertile नहीं होगा ठीके, तो अभी जो हम पढ़ेंगे, उसमें हम देखेंगे कि जब egg क्या होगा, fertile हो जाएगा, तो क्या होगा जब egg fertile नहीं होगा, तो उसका system अलग होगा ठीके, तो first start करते हैं, fertilization in fertilization, the following event अकर अगर fertilization हो गया, तो हमने ये पढ़ना है, ठीके तो जो fertilization नहीं होगा, उसको बाद में देखते हैं fertilization कैसे होता है, egg release हुआ, ठीके और male का क्या आगया, यहाँ पर sperm आया, तो sperm आके जब इससे fuse हो जाता है, तो उसे क्या बोलते हैं, fertilization यह हमने पढ़ा हुआ है पहले, ठीके, तो अब देखते आगे ovulation, it is the release of ovum from the ovary into the fallopian tube with the ovulation, thinking of the uterus wall, take place ovulation occurring every month in female after attending puberty, that is after the age of 13 ovulation क्या होता है, कि जो ovary होती है, वो क्या करती है एग को release करना शुरू कर देती है, और फिर कहां जाता है वो fallopian tube में जाता है, और यह हर month release होता है ठीक है, female में हर month, उसकी पिबर्टी की area में, पिबर्टी की पिबर्टी की age में, पिबर्टी की आपको पता है, कि कलगबग क्या होता है 13 to 14 year, उस time में एग जो है, वो release होना शुरू हो जाते है अब एग release हो है, अगर उनमें copulation हुआ, copulation मेंस male और female जब intercourse होता है, ठीक है, तो during intercourse, sperm of male is injected into the female's vagina in one secretion, there are millions of sperm, but only one sperm is capable of fusion with the ovum, all there are the regions क्या होता है, कि जब ये एग है, ठीक है, मान लो, और ये क्या है, sperm तो जो male से sperm निकलता है, वो millions में sperm होता है, लेकिन वो, मतलब female के fallopian tube तक पहुचने तक, क्या होता है डेड होता है, कई क्या होता है, जब उसको nutrients proper नहीं मिल पाता है, इसलिए वो डेड हो जाता है कई आगे mortal नहीं हो पाते है, तो डेड हो जाते हैं, कई जो female का uterus का pH होता है, वो उसके capable नहीं होता है, तो डेड हो जाते हैं और सिर्फ एक आदा स्पर्म है जो की पहुंच जाता है अपने एग के पास ठीक है तो जब एग के पास पहुंच गया तो उसमें साथ में क्या हो जाता है यह फ्यूज हो जाता है अब जब फ्यूज हो गया जब एग और स्पर्म दोनों आपस में फ्यूज हो गये तो उसे क्या बोलते हैं फर्टिलाइजेशन तो दा फ्यूजन ओफ स्पर्म एग इसका फर्टिलाइजेशन इस टेक प्लेस इंद फैलोपियन ट्यूब एज रिजल्ट डेपलॉइड जाइगोटिस फॉर्म तो यहां पर फॉर एग्जांपल जैसे कि मैंने आपको बोला कि यहां एग था और स्पर्म जो है इसके अंदर क्या हो गया फ्यूज हो गया ठीक है जब एग और स्पर्म फ्यूज हुआ तो आपको यह याद रखना चाह हुआ है तो अपको यह एड़ हो गया कि जबढ़ी सप्रम यह आ driven होने के बाद ुसका जो में टेसलट हो unie सब्सक्राइब स्था वुआ हो थैकू इस मेरा के लिजह करता है इसासा इंप्लानटेशन को साशूज हो गया अब जैंबियों में होने के लिए खुछ टायम चाह तो the fixing of zygote into the uterine wall is called implantation क्या होता है कि जब zygote develop होना शुरू होता है तो uterine wall पे जाके वो अपने आपको implantation कर लेता है और कुछ दिनों में वहां पर fertilization के बाद होता है यह जो process होती है कुछ दिनों में fertilization के बाद होती है fertilization हुआ, fertilization के बाद zygote formed हुआ, तो कहां हुआ fertilization फैलोपिन ट्यूब में हुआ, उसके बाद क्या हुआ implantation में जब zygote बना तो उसने अपनी जगे को घोजना शुरू किया कि कहां पर वो develop हो तो वो कहां चला जाता है uterus की wall के पास और वहां पर वो develop होना शुरू हो जाता है अब वहां पर जब develop हो गया develop होने के बाद जाइगोर जब develop हो तो क्या बना शुरू होता है embryo ठीक है तो embryo में हम अगला देखते है placenta आप यहां पर देख रहे हो कि बच्चे को जो food है मैं एक मिट पैन का color change करके आपको दिखाती हूँ तो बेबी को जो food है ठीक है वो एक इस तरी thread like structure आप देख रहे हो यह pipe like structure यह इसके थुरू जो है बेबी को जो है food मिलता है mother की body से तो उसी क्या बोलते हैं placenta ठीक है it is the temporary form tissue that provide nutrition to the growing embryo of developing zygote first आपको यह confused नहीं होना है ध्यान रखना है male female egg or sperm confusion हुआ तो fertilization हुआ ठीक है फिर यह develop हुआ तो क्या बना zygote बना अब zygote develop हुआ तो क्या बना embryo embryo को क्या चाहिए nutrients चाहिए तो वो अपने mother से nutrients लेगा तो किसके थुरू लेगा placenta के थुरू ठीक है तो आप यहां पे देख रहे ना यह pipe C यह क्या होता है placenta जिसके थुरू embryo जो है nutrients लेता है और डेवलप होना शुरू हो जाता ह नेक्स्ट कुछ पीरेड से यह आपने बहुत अच्छे से समझना है कई बार वनमाक्स में आ जाता है गैस्ट्रिशन It is the period of development of the zygote into full grown foetus ठीक है जब ऐसा पीरेड जिस time में zygote पूरी तरीके से क्या बन जाता है ठीक है तो अच्छी तरीके से उसकी body parts बोड़डर से दिखा है देने लग जाता है मिस पूरा डेवलप हो जाता है उसे क्या बोलते हैं फिटस तो जैसे कि सब में अलग-अलग टाइम पीरेड होता है कि किसी में दो two month में complete होता है किसी में one month में complete होता है लेकिन हमारे human beings में क्या होता है ये time period nine month का होता है नेक्स्ट है पार्चुरेशन ये क्या होता है explaining a fully grow baby from the mother's body is known as parturation क्या होता है जब पूरी तरीके से baby grow हो जाता है पूरी तरीके से ठीक है तो जब full baby grow हो जाता है mother body के अंदर उसे क्या बोलते हैं पार्चुरेशन ठीक है तो यह हमारा यहाँ पर topic खतम होता है और इसमें क्या होता है main parturation में कि अभी पहले baby को क्या था food लेने के लिए placenta ठीक है placenta के तरूँ वो food ले रहा था ठीक है लेकि जब वो पूरा grow हो गया baby और mother body के कहां आ गया बाहर आ गया पूरा grow होने के बाद जब baby mother body के बाहर आ गया तो क्या होता है कि उसको इस placenta की ज़रुत नहीं है food को अपने आप में लेने के लिए food receive करने के लिए तो उस टाइम उसका placenta क्या कर दिया जाता है cut कर दिया जाता है तो और उसको बाहर से जो है अपना nutrients मिल जाता है ओके strength I hope आपको समझ में आ गया हो next आइस term में हमने पढ़ा कि जब fertilization हो जाता है एग fertile हो जाता है तो क्या होता है ठीके next topic next lecture में पढ़ेंगे कि अगर एग fertile नहीं हुआ तो क्या होगा please मेरे channel को like, subscribe और share करना मत भूलना ओके strength मेरे और नहीं हे लो झाल मने क करोो कि अपलवे कि अए्दर से घ्छ LOT अपल और एग थका लागर श्रेह लेग सकता है छिएने की में जाता है या wicked कि अषिऊ में भ जाता है और खक दूदर को फर रびवीं को अचЭंब समो